Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग को पुराने कपड़ों से बेबी बेडशीट बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा पुराना ये कुर्ती था, तो इसका देखिए मैंने अपर पार्ट निकाल दिया है। ये देखिए, इसको हमने नहीं यूज करना है इसमें। तो इसमें मैंने देखिए ये लोअर पार्ट अपर पार्ट निकाल के फिर दोनों साइड का हमने देखिए ये पार्ट कट कर लिया है। ये हमारी बैक साइड के, जो कि बिल्कुल सिंपल है। ये प्योर कॉटन का है फ्रेंड्स, इसलिए देखिए बेबी को कंफर्टेबल भी रहेगा। तो आप लोग भी जो कॉटन के कपड़े हो या सॉफ्ट कपड़े हो तो उनका यूज़ आप लोग ज़रूर करें। तो देखिए यहाँ पे हमने ये दोनों साइड के कपड़ों को ले लिया, बिल्कुल सिंपल है। ये मैं गर्मियों के लिए बना रही हूँ। इसके पहले फ्रेंड्स मैंने वाटरप्रूफ बेबी बेडशीट बनाना बताया था, उसको आप लोगों ने काफ़ी लाइक किया है। थैंक यू सो मच आप लोगों का। अब देखिए इसको हमने बराबर ये दोनों पार्ट कट कर लिए हैं। आप इसको हाथ से भी बना सकते हैं या सिलाई मशीन से भी, बहुत इजी है। तो आप लोग घर में इस टाइम वैसे भी सब फ्री हैं, तो आप लोग कुछ ना कुछ ऐसे चीज़ बनाइए उसका रीयूज़ भी हो जाए। तो इसको पहले हमने ये बराबर पार्ट में इसको देखिए हाथों से अपने प्रेस करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारे एक कॉटन का लगभग देखिए अभी पाँच इंच का ये कपड़ा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कॉटन का है प्योर। ये मैक्सी का नीचे का फिटिंग किया था, तो ये कॉटन के कपड़े काफ़ी ये बच गए थे, तो इनका यूज़ मैं आप लोग को इसके साथ करूँगी। तो आप भी कोई भी कपड़ा हो तो उसे फेंके ना। तो इसको हमने क्या करना है, आपने सिलाई मशीन लेनी है, सिलाई मशीन से आपने इसकी स्टिचिंग करनी है। पहले बिल्कुल इसके अंदर हमने कुछ नहीं डालना है, ये बिल्कुल सिंपल रहेगा, एकदम हल्का कपड़ा, क्योंकि गर्मियों में ज़्यादा बेडशीट भारी नहीं होते हैं, तो अच्छा रहेगा बच्चों के लिए। तो इसको हमने देखिए इसके बराबर कट कर लिया है, पाँच इंच का चौड़ाई है इसका, और इसके बराबर हमने ये चौफेर इसको लेस की तरह देखिए पतले बॉर्डर पे ऐसे को ले जाके देखिए ये हम यहाँ पे इसकी ऐसे सिलाई लगाएंगे पूरे उसमें। सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स फिर मैं आप लोग को दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, तो हमने यहाँ पे ये दोनों पार्ट को पकड़ लिया है और हम सिलाई मशीन पे आ गए हैं। इसको देखिए हमने यहाँ पे ऐसे को लेना है और आधे आधे इंच को हमने ये मोड़ना है। देखिए मैंने यहाँ पे मोड़ा है, फिर इसको आपने इस साइड भी करके और यहाँ पे भी आधे इंच की ये देखिए मोड़ देंगे ऐसे को। फिर हम यहाँ पे मशीन को देखिए चौफेर चलाते हुए ये पूरे गोटे लगाते हुए जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये चारों तरफ इसकी लेस लगा दी है। तो इसका यूज़ फ्रेंड्स आप पूजा आसन के लिए, डोरमेट के लिए, किसी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये कॉटन का कपड़ा है तो काफ़ी सॉफ्ट भी है। ये बेबी ब्लैंकेट के लिए बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स, क्योंकि अब गर्मियाँ आ गई है तो हल्के ही उन लोग को बेबी बेडशीट चाहिए होता जो कि बिल्कुल सॉफ्ट हो। तो देखिए इसको मैंने चारों साइड लगा दिया है।
कितनी प्यारी ये बनकर आई है फ्रेंड्स, देखिए। इसके पहले मैंने वाटर प्रूफ वाला आप लोग को बताया था। अगर आप लोग वाटर प्रूफ मतलब पॉलीथीन वाला बिस्तर बनाना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करें, फिर मैं आप लोग के लिए बनाऊंगी बहुत ही प्यारी प्यारी डिज़ाइंस। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आप लोग को ऐसे नोटिफिकेशन मिलती रहे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.